Hello friends, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं carbon microphone के बारे में। ठीक है, carbon microphone के बारे में आपको बहुत सारा नॉलेज इस वीडियो लेक्चर में मिलने वाला है। तो जो हम लोग का कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक सब्जेक्ट है उसका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है carbon microphone. ठीक है, इसके एक एक टॉपिक को हम लोग कवर करने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर में। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कौन कौन से टॉपिक को हम लोग carbon microphone में कवर करेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक हम लोग का होगा प्रिंसिपल। जो carbon microphone है वो किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, कैसे वर्क करता है। ठीक है, दूसरा इसका होगा टॉपिक स्ट्रक्चर। जो carbon microphone होता है उसका स्ट्रक्चर कैसे होता है। ठीक है, इसको हम लोग कवर करेंगे। अगला जो टॉपिक रहेगा हम लोग का वर्किंग रहेगा। ठीक है, जो carbon microphone है वो कैसे वर्क करता है इसको हम लोग समझेंगे बहुत अच्छे तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीके से। ठीक है, फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे इसका डेरिवेशन, कुछ इसके लिए फार्मूला आता है उसको हम लोग डिराइव करेंगे। ठीक है, इसके बाद जो अगला हम लोग का टॉपिक रहेगा वो कैरेक्टरिस्टिक रहेगा। जो माया जो carbon microphone है उसके कैरेक्टरिस्टिक कौन कौन से होते हैं और कितने होते हैं। इसके बाद जो हम लोग का टॉपिक होगा वो इसके फीचर्स होगा। अलग अलग कुछ फीचर्स होते हैं carbon microphone को, उनका हम लोग स्टडी करने वाले हैं। ठीक है, तो इसके बाद हम लोग का क्या आएगा, एप्लीकेशन। जो carbon microphone है उसका यूज कहाँ पे होता है, इसका एप्लीकेशन कहाँ पे है, इन सारे टॉपिक को हम लोग बारी बारी से इस वीडियो लेक्चर में कवर करने वाले हैं। तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले जानते हैं इसका वर्किंग प्रिंसिपल। जो carbon microphone होता है उसका वर्किंग प्रिंसिपल कैसे, कैसे होता है। तो when fine marble granules enclosed in a case or subjected to pressure variation, the resistance of granules varied. तो अभी हम लोग इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसमें क्या होता है कि कार्बन ग्रैनुअल्स का हम लोग यूज करते हैं। उस पे क्या होता है, एक डायफ्राम होता है, डायफ्राम पे जैसे ही साउंड पड़ता है तो उस कार्बन जो ग्रैनुअल्स है उसका रेजिस्टेंस या तो कम होता है या फिर ज्यादा होता है। तो यहाँ से जो भी हम लोग का जो साउंड बोला जा रहा है, जो भी प्रेशर हम लोग दे रहे हैं साउंड प्रेशर, ठीक है, और उस साउंड प्रेशर में जो भी वेरिएशन हो रहा है इसके कारण से जो कार्बन ग्रैनुअल्स होगा उसके रेजिस्टेंस में भी वेरिएशंस होगा। ठीक है, जब जो कार्बन ग्रेनुअल्स है वहां पे हाई प्रेशर देंगे, ठीक है, जो हाई प्रेशर जाएगा तो यहाँ पे कंपन होगा, और जब वहां पे जो कार्बन ग्रेनुअल्स है उसमें लो प्रेशर होगा, लो प्रेशर देंगे तो वहां पे क्या होगा, रिफ्लेक्शन होगा। ठीक है, अभी हम लोग इसका वर्किंग समझते हैं, इसके फिगर से बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो at different pressure carbon granules has different resistance. तो डिफरेंट प्रेशर के लिए जो भी साउंड प्रेशर है, ठीक है, डिफरेंट प्रेशर के लिए जो कार्बन ग्रेनुअल्स होता है उसका जो रेजिस्टेंस होगा वो अलग अलग होगा, डिफरेंट होगा। ठीक है, अभी हम लोग इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो अच्छे से और क्लियर हो जाएगा कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका स्ट्रक्चर carbon microphone का कुछ इस फॉर्म में होता है। यहाँ पे मेटल प्लेट है, ठीक है, ये वाला पार्ट आपका मेटल प्लेट है, इसके बीच में आप यहाँ पे कार्बन ग्रेनुअल्स है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है वो कार्बन ग्रेनुअल्स है, और कार्बन ग्रेनुअल्स के ऊपर और नीचे फिक्स प्लेट होता है और मूवेबल प्लेट होता है। मतलब दो मेटल प्लेट होगा यहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे दो प्लेट होगा, जो एक मूवेबल प्लेट होगा, एक फिक्स प्लेट होगा। तो इन मूवेबल और फिक्स प्लेट के बीच में हम लोग कार्बन ग्रेनुअल्स को रखते हैं, ठीक है, इन कार्बन ग्रेनुअल्स इन दोनों के बीच में हम लोग रखते हैं। इसके बाद क्या होता है, यहाँ पे डायफा डायफ्राम लगा होता है, जो मेटल का बना होता है, डायफ्राम है ये वाला पार्ट, ठीक है, यहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ है, और यहाँ पे जो ऊपर वाला है वो प्रोटेक्टिव कवर है, ठीक है, उसकी प्रोटेक्शन करता है इसका। तो यहाँ पे इसका वर्किंग क्या होता है कि हम लोग जानते हैं जो microphone होता है वो साउंड प्रेशर को, वेरिएशन इन साउंड प्रेशर को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में चेंज करता है। जो भी हम लोग यहाँ से बोल रहे हैं, जो भी हम लोग का साउंड निकल रहा है, उसको किस में चेंज करेगा microphone, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, ठीक है, उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में चेंज करता है, साउंड को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में चेंज करता है। अब कैसे चेंज करता है, इसमें जो माइ, carbon microphone है उसका वर्किंग कैसे होता है हम लोग बहुत अच्छे से समझ लेंगे। तो सबसे पहले जो होता है, हम लोग जो भी कुछ बोलेंगे माइक के थ्रू वो कहाँ पे जाएगा, ऐसे जाएगा। यहां से हम लोग बोल रहे हैं, ठीक है, जो भी साउंड प्रेशर है यहाँ से हम लोग बोल रहे हैं तो साउंड प्रेशर हो रहा है, तो साउंड प्रेशर जो होगा वो कहाँ पे पड़ेगा, डायफ्राम पे पड़ेगा, ठीक है। तो डायफ्राम पे जैसे ही साउंड प्रेशर पड़ेगा इसमें वेरिएशन होंगे, ठीक है, इसमें जो मूवी जो डायफ्राम है, मेटल डायफ्राम है, वो वाइब्रेट होगा, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे जो डायफ्राम है वो वाइब्रेट होगा, क्योंकि यहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ है, इस कारण से यहाँ पे वाइब्रेट होगा। तो जैसे ही यहाँ पे डायफ्राम वाइब्रेट होगा तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है उस पे भी कुछ कंप्रेशन होगा या रिफ्रैक्शन होगा, ठीक है। या तो इस डायफ्राम इधर दबाएगा इस कार्बन ग्रेनुअल्स को, या फिर डायफ्राम जब इधर जाएगा तो यहाँ पे कुछ फैलेगा, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इसका जो रेजिस्टेंस होता है वो वेरी करता है। जब डायफ्राम, जब यहाँ से हाई प्रेशर देते हैं हम लोग, तो यहाँ पे क्या होता है, डायफ्राम अंदर जाता है तो कम पे कार्बन ग्रेनुअल्स होते हैं उनका रेजिस्टेंस कम हो जाता है, ठीक है। जब हम लोग हाई प्रेशर देते हैं यहाँ पे तो इसका जो रेजिस्टेंस है वो कम हो जाता है। जो हम लोग जानते हैं जब रेजिस्टेंस कम होगा तो इसका जो करंट होगा वो हाई हो जाएगा, तो यहाँ से जो करंट फ्लो होगा वो ज़्यादा फ्लो होगा। जब यहाँ पे लोअर प्रेशर हम लोग देंगे डायफ्राम पे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, इसका रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो कार्बन ग्रेनुअल्स है वो फैल जाएगा, तो इससे क्या होगा, जो रेजिस्टेंस है वो ज्यादा हो जाएगा। तो जो रेजिस्टेंस जैसे ज्यादा होगा तो करंट का क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या होता है, इसका वर्किंग यही है, बहुत ही सिंपल है। और फिर यहाँ से जो हम लोग का आउटपुट मिलता है यहाँ से हम लोग ले लेते हैं। यहाँ पे एक बैटरी लगाते हैं, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगाते हैं, और यहाँ पे हम लोग जो इंपीडेंस मैचिंग के लिए यहाँ पे हम लोग ट्रांसफार्मर लगाते हैं, यहाँ से हम लोग आउटपुट मिल जाता है, ठीक है। तो ये होता है इसका स्ट्रक्चर और वर्किंग। तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि यहाँ पे ट्रांसफार्मर क्यों लगाया गया है और कैसे हम लोग को यहाँ से एसी मिलता है, जो सिग्नल होता है, जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल होता है, कैसे एसी सिग्नल मिलता है। तो यहाँ पे जो डायफ्राम है, जो भी हम लोग साउंड प्रेशर दे रहे हैं, जो कुछ हम लोग बोल रहे हैं, उस साउंड प्रेशर में वेरिएशन हो रहा है। तो हम लोग जानते हैं जो एसी सिग्नल होता है उसमें भी वेरिएशन होते होते हैं, ठीक है। तो जो साउंड यहाँ पे जो है उसमें वेरिएशन हो रहा है, कभी लो साउंड प्रेशर है, कभी हाई साउंड प्रेशर है। तो उसके कारण से जो यहाँ पे हम लोग को आउटपुट मिलेगा वो एसी सिग्नल मिलेगा, ठीक है। तो ये होता है इसका वर्किंग, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे जैसे ही डायफ्राम पे हम लोग साउंड प्रेशर देंगे तो यहाँ पे जो कार्बन ग्रेनुअल्स है उसका रेजिस्टेंस वेरी करेगा और इसके अनुसार से जो करंट फ्लो होगा यहाँ से हम लोग को आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल है इसका वर्किंग। अब हम लोग देखने वाले हैं इसका कैसे आप इसके वर्किंग को लिखेंगे। मैंने समझाने के लिए आपको समझा दिया कि इस तरह से इसका वर्किंग होता है। तो शॉर्ट में अगर आपको वर्किंग लिखना होगा तो इस तरह से लिखेंगे। जो साउंड प्रेशर होगा जैसे ही डायफ्राम पे पड़ता है तो क्या होता है, कंप्रेशन में क्या होता है, फ्रेश कार्बन ग्रेनुअल्स, जो कार्बन ग्रेनुअल्स होते हैं वो कंप्रेस होते हैं, ठीक है। कार्बन ग्रेनुअल्स जो होते हैं कंप्रेस होते हैं और वहां से जो कार्बन ग्रेनुअल्स का रेजिस्टेंस होता है वो कम हो जाता है, जिसके कारण से जो करंट होता है, जो करंट का फ्लो है वो इंक्रीज हो जाता है, ज्यादा हो जाता है।
सेम इसी का उल्टा होता है रेफ्रैक्शन में। तो जैसे ही हम लोग लो प्रेशर देते हैं तो जो कार्बन ग्रैनुअल्स है और उसमें रेफ्रैक्शन होता है। रेफ्रैक्शन होने से क्या होता है, जो कार्बन ग्रैनुअल्स का रेजिस्टेंस है वो ज़्यादा हो जाता है। कार्बन का जो रेजिस्टेंस है वो ज़्यादा हो जाएगा तो उसमें जो करंट फ्लो होगा वो कम फ्लो होगा। ठीक है, तो इस तरह से आप इसका वर्किंग लिख सकते हैं। तो एब्सेंस ऑफ साउंड, जब हम लोग जो microphone है carbon microphone, उस पर कोई साउंड नहीं दे रहे हैं, कुछ भी नहीं बोल रहे हैं, तो उसमें एक स्टेडी करंट फ्लो होता है। ठीक है, तो net resistance of carbon granules R equal to R naught plus del R. यहाँ पे आर क्या है, नेट रेजिस्टेंस है का, कार्बन ग्रैनुअल्स का टोटल रेजिस्टेंस है, और यहाँ पे are not क्या है, वो स्टेडी रेजिस्टेंस है। जब कोई साउंड प्रेशर नहीं दे रहे हैं तो उस समय जो रेजिस्टेंस है are not है, और जैसे ही साउंड प्रेशर में वेरिएशन हो रहा है तो जो आर में चेंजेज है, जो रेजिस्टेंस में चेंजेज है वो डेल आर है। ठीक है, तो इसका नेट जो कार्बन ग्रैनुअल्स है उसका नेट रेजिस्टेंस इतना होता है। अभी हम लोग इसका डेरिवेशन करने वाले हैं इसके बाद, तो वहाँ पे आपका अच्छे से और क्लियर हो जाएगा कि कैसे इसका डेरिवेशन करते हैं। तो हम लोग जानते हैं ओम्स लॉ। ओम्स लॉ क्या होता है, V equal to I R. इसको लिख सकते हैं I equal to V upon R. ठीक है, इतना तो क्लियर है। इसके बाद क्या होता है, अभी हमने पढ़ा है कि R equal to R naught plus del R होता है। यहाँ पे आर क्या है, नेट रेजिस्टेंस है, are not क्या है, स्टेडी रेजिस्टेंस है। जो हम लोग प्रेशर, जो साउंड प्रेशर है नहीं दे रहे हैं उस समय जो कार्बन ग्रेनुल्स का रेजिस्टेंस है इसको are not बोलते हैं, और डेल, डेल आर है। डेल आर क्या है, जो, जो हम लोग साउंड प्रेशर दे रहे हैं उस समय कुछ जो, जो कार्बन ग्रेनुअल्स है उसमें वेरिएशंस हो रहे हैं, उसके रेजिस्टेंस में वेरिएशंस हो रहे हैं, तो इसको बोलते हैं डेल आर। ठीक है, इतना तो क्लियर है। अब हम लोग देखते हैं कि यहाँ से जो वी है और आर है, तो यहाँ से मान लेते हैं कि आर का वैल्यू हम लोग पुट करेंगे, तो I equal to V upon यहाँ पे जो आर होगा R naught plus del R plus R L होगा। लोड रेजिस्टेंस हमने देखा है कि जो ट्रांसफार्मर है उसके पहले लोड रेजिस्टेंस आर एल लगाए हैं, उसके पहले एक बैटरी लगाए थे। ठीक है, तो यहाँ से जो इसका टोटल रेजिस्टेंस होगा आर इक्वल टू जो होगा वो R naught plus del R होगा प्लस लोड रेजिस्टेंस होगा। ठीक है, तो यहाँ से इसके बाद क्या होगा कि जो आई है इक्वल टू हो जाएगा वी, वी हो जाएगा, और R naught plus R L ये होता है आपका आर। तो यहाँ से जो आर इक्वल टू होगा वो कितना हो जाएगा, R naught plus R L. तो यहाँ से हम लोग पुट कर देंगे यहाँ पे, तो इसमें क्या हो जाएगा, आर प्लस डेल आर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या होगा, वी हो जाएगा, अपॉन हो जाएगा, यहाँ से आर हम लोग कॉमन लेंगे तो one plus del R upon R हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से कॉमन ले आए तो यहाँ से हो जाएगा, यहाँ पे आर है ही नहीं तो यहाँ पे डिनोमिनेटर में चला जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या होगा, we upon are हो जाएगा यहाँ पे, और इसके, इसको हम लोग जब ऊपर भेजेंगे तो उस पर पावर माइनस वन होगा। अभी हम लोग बाइनोमियल थ्योरम का यूज करेंगे।
तो आपने बाइनोमियल थ्योरम तो पढ़ा ही होगा। तो उसमें क्या होता है, जो उसका पावर होता है वो धीरे धीरे इंक्रीज होता है। तो पावर इंक्रीज होने से क्या होता है, अभी हम लोग इसका फार्मूला देखते हैं। तो जैसे ही हम लोग बाइनोमियल थ्योरम का यूज करेंगे तो उसमें क्या होगा, I equal to हो जाएगा we upon are, और इसका बाइनोमियल थ्योरम का जब यूज करेंगे तो इतना आएगा one minus del R upon R minus two del R upon R का होल स्क्वायर माइनस, इस तरह से बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, मान लेते हैं कि जो डेल आर है, डेल आर अपान आर है वो बहुत कम है वन से। ठीक है, del R del R upon R जो है वो बहुत कम है, इस कारण से जो इसका पावर होगा वो हट जाएगा। ठीक है, इतना हम लोग मान लेते हैं निग्लिजेबल। ठीक है, तो इससे क्या होगा, तो I equal to हो जाएगा V upon R one minus del R upon R हो जाएगा। ठीक है, इसको हम लोग मान लेते हैं कि बहुत ही कम है, इसलिए इसको छोड़ देते हैं, निग्लेक्ट कर देते हैं। तो इसके बाद क्या होगा, I equal to हो जाएगा V upon R one minus del R upon R हो जाएगा। यहां से जो we upon are होगा इसको हम लोग बोलते हैं I D C. ठीक है, तो we upon are को हम लोग बोलते हैं I D C, S T D current. S T D current मतलब जो भी हम लोग साउंड प्रेशर दे रहे हैं उससे पहले जो भी हम लोग carbon microphone यूज कर रहे हैं उस पर अभी कोई साउंड प्रेशर नहीं दे रहे हैं, उससे पहले का जो करंट फ्लो हो रहा है वो we upon are है इक्वल टू I D C है। ठीक है, यहाँ पे हम लोग अब इसके वैल्यू को पुट करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा I equal to I D C हो जाएगा इसके स्थान पे। ठीक है, I D C हो जाएगा और one minus del R upon R हो जाएगा। यहां से क्या होगा, I D C को हम लोग यहीं पे रखेंगे, I D C का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे अंदर। ठीक है, तो I D C minus I D C into del R upon R हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या होगा, यहां से हम लोग एक तरफ रखेंगे I D C into del R upon R को, इक्वल टू क्या हो जाएगा, I D C हो जाएगा और इसको इधर भेजेंगे तो माइनस हो जाएगा, आई हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, इन दोनों को हम लोग लिख सकते हैं डेल I. ठीक है, तो डेल I equal to हम लोगों का जो, जो, जो करंट में वेरिएशन है वो कितना हो जाएगा डेल I, तो इक्वल टू हो जाएगा I D C into del R upon R. तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही कार्बन में वेरिएशंस होंगे, जो कार्बन में वेरिएशंस होंगे, जो कार्बन ग्रेनुअल्स का रेजिस्टेंस है उसमें जो वेरिएशंस होंगे तो उसमें करंट, उसके करंट में भी वेरिएशंस होंगे। ठीक है, तो इसका फार्मूला यही है, बहुत ही सिंपल है, del I equal to I D C into del R upon R. इसका फार्मूला कहने का मतलब यही है कि जैसे ही जो कार्बन ग्रेनुअल्स का रेजिस्टेंस है उसमें वेरिएशंस आएंगे तो उसके करंट में भी, में भी वेरिएशंस आएंगे। ठीक है, ये तो हो गया इसका डेरिवेशन। अब हम लोग देखने वाले हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक को।
जो carbon microphone है उसकी कैरेक्टरिस्टिक को हम लोग समझते हैं। तो इससे पहले Video Lecture में जो हम लोग microphone और इसके कैरेक्टरिस्टिक के बारे में हम लोग देखा था, तो उसमें बहुत अच्छे से क्लियर हुआ था कि जो microphone होते हैं उसके कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। ठीक है, तो जो कार्बन ग्रैनुअल्स होते हैं, जो carbon microphone होते हैं, उनकी कैरेक्टरिस्टिक को हम लोग देखने वाले हैं। तो इसमें क्या होगा, यहाँ पे जो पहला इसका कैरेक्टरिस्टिक है वो आउटपुट इंपीडेंस है। तो जो इसका आउटपुट इंपीडेंस होता है वो अबाउट होता है टेन हंड्रेड ओम के। ठीक है, आउटपुट जो इंपीडेंस होगा carbon microphone का वो लगभग होगा हंड्रेड ओम। और जो इसका S N R signal to noise ratio, S N, S N R को बोलते हैं सिग्नल टू नॉइज रेशियो, इसका जो होगा वो पुअर होगा। ठीक है, अच्छा नहीं होता है, क्योंकि जो हम लोग जानते हैं एस एन आर और नॉइज में रिलेशन जानते हैं कि जैसे ही नॉइज ज्यादा होगा एस एन आर कम हो जाएगा, कम होने का मतलब पुअर हो जाएगा। ठीक है, जब ये एस एन आर पुअर होगा तो नॉइज में ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो अगला कैरेक्टरिस्टिक आता है वो डिस्टॉर्शन आता है। तो इसमें जो डिस्टॉर्शन होता है carbon microphone में वो टेन परसेंट होता है। ठीक है, ज़्यादा ही डिस्टॉर्शन है, टेन परसेंट इसमें डिस्टॉर्शन आता है। अगला जो इसका कैरेक्टरिस्टिक है वो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है। तो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा है कि जो भी microphone है उसका जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है वो फ्लैट होना चाहिए। तो 200 hertz to 5 kilo hertz for plus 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 minus one dB, plus minus one dB के लिए टू हंड्रेड और फाइव किलो हर्ट्ज के बीच में इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स फ्लैट होता है। ठीक है, अगला जो कैरेक्टरिस्टिक है इसका डायरेक्टिविटी। तो डायरेक्टिविटी के बारे में भी हमने पिछले वीडियो में देख चुका है कि डायरेक्टिविटी होता क्या है। इसका जो carbon microphone है उसका जो डायरेक्टिविटी होता है ओमनी डायरेक्शनल होता है। मतलब चाहे आप जो carbon microphone है उसके साइड से बोलें, चाहे फ्रंट से बोलें, चाहे लेफ्ट साइड, चाहे राइट साइड से बोलें, चाहे बैक से बोलें, उस सेम डायरेक्शन में इसका आवाज सेम सुनाई देगा। ठीक है, तो इसलिए इसको बोलते हैं ओमनी डायरेक्शनल होता है इसकी डायरेक्टिविटी। अगला जो इसका कैरेक्टरिस्टिक है वो सेंसिटिविटी है। तो सेंसिटिविटी कितना होता है, hundred milli volt for S P L of zero point one pascal. Zero point one pascal जो साउंड प्रेशर है उसके लिए इसका जो सेंसिटिविटी होगा वो हंड्रेड मिली वोल्ट होगा। ठीक है, ये तो हो गया इसका carbon microphone का कैरेक्टरिस्टिक। अब हम लोग देखने वाले हैं इसके फीचर्स को। तो लो कॉस्टली होता है, लो कॉस्ट होता है जो carbon microphone होता है वो ज्यादा कॉस्टली नहीं होता है। ठीक है, स्मॉल डायमेंशंस होते हैं, इस साइज में छोटे भी होते हैं। जो carbon microphone होते हैं इसका जो डायमेंशंस होते हैं वो स्मॉल होता है, छोटा छोटा होता है। ठीक है, प्रोन टू हीट, इसमें हीट भी कम होता है। और प्रोन टू मॉइस्चर, मॉइस्चर जो नमी होती है उसको भी कम सोखता है। ठीक है, और मैकेनिकली वेरी रिजिड, जो भी मैकेनिकली हम लोग Carbon microphone है वो मैकेनिकली रिजिड होगी, मतलब दृढ़ होगी, मजबूत होगी, स्ट्रांग होगी। ठीक है, जल्दी इसको तोड़ा नहीं जा सकता है, जल्दी वो खराब नहीं होने वाला है। ठीक है, इसके बाद हम लोग देखने वाले हैं इसके एप्लीकेशन को। ठीक है, कहाँ कहाँ इसका यूज होता है। तो जो carbon microphone होता है कई सारे जगह इसका यूज होता है। तो कुछ हम लोग पॉइंट को देखेंगे। पोर्टेबल रेडियो कम्युनिकेशन सेट्स में इसका यूज होता है। ठीक है, कहाँ पे होता है? पोर्टेबल रेडियो कम्युनिकेशन में इसका यूज होता है carbon microphone का। और टेलीफोन्स में भी इसका यूज होता है, और भी कई जगह carbon microphone का यूज होता है। ठीक है, तो I hope यह वीडियो लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो वीडियो समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का जो वीडियो लेक्चर है वो आगे भी आता रहेगा। और हमारा कोशिश यही रहेगा कि आपको कुछ ऐसा बताया जाए, इतना सिंपल तरीके से बताया जाए ताकि आपको नॉलेज भी ज़्यादा से ज़्यादा हो और उस तरीके से आप एग्जाम में लिख लिख के आए और ज़्यादा से नंबर, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स भी आपको गेन हो। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। तो हमने बताया कि आपके जो Consumer Electronics है, जो ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन है, इनके सारे लेक्चर को आने वाले दिनों में हम लोग कवर करेंगे। हो सकता है थोड़ा लेट हो, लेकिन आपके एग्जाम से पहले सारे टॉपिक को हम कवर कराएंगे, ये मेरा वादा है आपसे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।